बिल्किस बानो मामले में सुप्रीम कोर्ट ने लगाई गुजरात सरकार की फटकार, कहा छह महीने में दे रिपोर्ट।
मुंबई आतंकी हमले के मास्टरमाइंड हाफिज सईद को पाकिस्तान सरकार ने गुरुवार देर रात रिहा कर दिया। हाफिज जब लाहौर स्थित अपने घर में नजरबंदी से आज़ाद हुआ तो उसने इसका जश्न केक काटकर मनाया। आपको बता दें कि हाफिज सईद जनवरी से ही अपने घर में नजरबंद था। आज़ाद होने के तुरंत बाद ही हाफिज सईद ने ट्विटर हैंडल के जरिए एक वीडियो शेयर कर भारत को कश्मीर मुद्दे पर धमकी दी। उसने कहा कि वह कश्मीर मुद्दे पर भारत से पीछे नहीं हटेगा, बल्कि वह उसका डटकर सामना करेगा।
आपको बता दें कि हमले के दौरान अहमदाबाद के रंधीकपुर में रहने वाली बिल्किस बानो के परिवार के आठ लोगों की हत्या कर दी गई थी। बिल्किस बानो उस समय 19 साल की थी। इसी के साथ मैं अंशिका, कैमरामैन शिवा के साथ अराइव 24 News दिल्ली।
मूडीज के बाद अब स्टैंडर्ड एंड पुअर दे सकता है अच्छी खबर, आज जारी करेगा रेटिंग।
मूडीज की ओर से भारत की सॉवरेन रेटिंग सुधारे जाने के बाद अब सबकी निगाहें स्टैंडर्ड एंड पुअर की रेटिंग पर है, जिसे आज जारी किया जाना है। यह जानकारी वित्त मंत्रालय के एक अधिकारी ने दी है। गौर करने वाली बात यह है कि इससे पहले मूडीज ने साल 2004 में भारत की सॉवरेन रेटिंग में सुधार किया था। यह सुनिश्चित किया गया है कि सरकार राजकोषीय घाटे के लक्ष्य को पूरा करने की दिशा में काम कर रही है।
सरकार एवं विदेशों से धन जुटाने वाली कंपनियों के लिए ब्याज लागत को कम करने में मददगार होगा। मैं सदफ खान, कैमरा पर्सन शिवा के साथ अराइव 24 News दिल्ली।
हाफिज ने केक काटकर मनाया अपनी आज़ादी का जश्न, भारत के खिलाफ फिर उगला जहर।
बिल्किस बानो गैंगरेप मामले में शुक्रवार को गुजरात सरकार को आदेश दिया गया है कि वह छह हफ्ते में सूचना दे कि इस मामले में दोषी ठहराए गए पुलिस वालों के खिलाफ कोई अनुशासनात्मक कार्रवाई शुरू की गई है या नहीं। वहीं इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने बॉम्बे हाई कोर्ट द्वारा दोषी ठहराए गए दो डॉक्टरों और एक आईपीएस समेत चार पुलिस अधिकारियों को राहत देने से इनकार कर दिया था। इससे पहले बॉम्बे हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए 12 आरोपियों को उम्र कैद की सजा को बरकरार रखा था। 12 आरोपियों को ट्रायल कोर्ट की ओर से उम्र कैद की सजा भी सुनाई थी। गुजरात में 2002 में हुए गोधरा दंगों के बाद बिल्किस बानो पर हमला किया गया था।
रिहाई पर भारतीय विदेश मंत्रालय ने गुरुवार को कड़ी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि संयुक्त राष्ट्र और अमेरिका द्वारा आतंकी घोषित किए जा चुके सैयद की रिहाई से ये साफ हो गया है कि वह पूरी तरह से आतंकवादी है। इसी के साथ मैं मोना शर्मा, कैमरामैन शिवा के साथ अराइव 24 News दिल्ली।